गुड इवनिंग बैंकर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Adda247 Regulatory Bodies पर। आज हम, आज हमारी पहली क्लास है जहां पर हम जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के एमसीक्यू सीरीज शुरू करने वाले हैं। मेरा नाम पिंकी है, करंट अफेयर्स में Regulatory Bodies एग्जामिनेशन के लिए पढ़ाती हूँ। बिना किसी देरी के हम यहाँ पर क्वेश्चन शुरू करेंगे। क्वेश्चन शुरू करने से पहले एक दो चीज़ें बताना चाहती हूँ। सबसे पहले अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है वो कर लीजिए। ये जो सीरीज़ है, मेरी जो सीरीज़ है जहाँ पर मैं जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के क्वेश्चंस आपको करवाऊंगी, वो मंडे, ट्यूसडे और वेंसडे आएगा, ठीक है। रोज़ मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे साढ़े नौ बजे मैं आऊँगी, आपके साथ कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करूंगी और उनको जो भी है यहाँ पर एक्सप्लेनेशन के थ्रू हम समझने वाले हैं, ठीक है। हम, आ, एक और चीज़ यहाँ पर आपको 20 सेकंड दिए जाएंगे एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। वो थोड़ा सा इसलिए मैं डालती हूँ ताकि टाइम मैनेजमेंट जो है वो आपका हो पाए। तो मेक श्योर कि जितना आपको टाइमर दिया गया है उसी टाइम में आप अपना क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएँ। जो भी आपका स्कोर रहेगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो शुरू करें, are you all ready for this? शुरू करते हैं एक अच्छी सी एनर्जी के साथ। And here is the first question, हमारी पहली क्लास का हमारा पहला सवाल ये रहा। हाँ जी, this is the first question और हमारा समय भी शुरू कर देते हैं। समय शुरू होता है अब, बताइए। चलिए समय खत्म होता है। What was the role of Reserve Bank of India? RBI का रोल बताना है रुपी को स्टेबलाइज करने में। And what is the significance of India का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, यानी यहां पर इंडिया के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व के बारे में सवाल पूछा हुआ है और आरबीआई का क्या रोल है हमारे करेंसी को स्टेबलाइज रखने में, ठीक है। Selling rupee in to increase volatility, यानी रुपए को यहां पर बेच दिया जाता है वॉलेटिलिटी को बढ़ाने के लिए। देखो वॉलेटिलिटी को हम बढ़ाएंगे क्यों, है ना, मार्केट में वॉलेटिलिटी को क्यों बढ़ाना है हमें, राइट। सो ये तो वैसे ही गलत हो जाता है। Intervening to stabilise the rupee, कि रुपी को स्टेबलाइज करने के लिए आरबीआई बीच में आता है, ठीक है। Encouraging speculative trading, speculative trading हम क्यों इंक्रीज करेंगे। फॉरेक्स मार्केट डायनामिक्स को इग्नोर करना, यहां पर तो नेगेटिव सारे ये वर्ड्स हैं, ठीक है। या फिर फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को डिक्रीज करना। अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर नहीं भी आता है बट अगर आप अपने कॉमन सेंस के थ्रू भी जाएंगे तो फॉरेक्स एक्सचेंज को, फॉरेन रिजर्व को डिक्रीज करना क्या अच्छा होता है? बिल्कुल अच्छा नहीं होता है। तो मैं कर दूंगी ये एलिमिनेट। क्या मैं फॉरेक्स मार्केट को, फॉरेक्स मार्केट में जो भी चल रहा है, उछाल चल रहा है, गिराव चल रहा है, जो भी चल रहा है, क्या मैं इस, उसको इग्नोर कर सकती हूँ? बिल्कुल मैं नहीं करूंगी, मैं तो ये भी मैं यहाँ से हटा दूंगी, ठीक है। स्पेकुलेटिव ट्रेडिंग, ट्रेडिंग को बढ़ाया नहीं जाता है, ठीक है। सो वो भी जो है मैं यहाँ से हटा दूंगी। तो बेसिकली यहाँ पर मेरे पास तो मेरे अकॉर्डिंग सारी चीजें हटा के ऑप्शन एक ही बचा है, which is answer number B is the right answer. यहाँ पर जो है फॉरेक्स मार्केट को स्टेबलाइज करने में जो है यहाँ पर आरबीआई का रोल है और उसके साथ साथ फॉरेक्स रिजर्व भी मेंटेन करता है हमारा आरबीआई। बहुत सारी आपको पता होगा कि फॉरेक्स रिजर्व जो है, अगर हमें कोई भी चीज़ हम खरीद रहे हैं बाहर से, ठीक है, तो उसका जो पैसा जाता है वो वहीं से जाता है, है ना। तो फॉरेक्स रिजर्व किसी भी कंट्री के लिए, किसी भी कंट्री की इकोनॉमी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। दूसरा पॉइंट ये है कि एक बार हम ऐसे एक स्थिति में पहुंच गए थे, एक ऐसे पॉइंट पर आ गए थे कि हमारा फॉरेक्स रिजर्व इतना कम हो गया था कि हमारे पास सिर्फ हफ्ते दस दिन का पैसा बच गया था बाहर से कुछ भी खरीदने के लिए। तब हमारे जो है, हमारे यहाँ पर कुछ स्टेप्स लिए गए और हम एलपीजी रिफॉर्म्स के साथ आए, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, 1991 के रिफॉर्म्स हम जिनको बोलते हैं, ठीक है। तो फॉरेक्स रिजर्व किसी भी देश के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। क्वेश्चन फॉरेक्स रिजर्व से अक्सर जो है वो आता है कि फॉरेक्स रिजर्व में क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं या फॉरेक्स रिजर्व इंडिया का किन-किन चीज़ों से बना हुआ होता है। तो सबसे पहले उसमें आती है foreign currency assets. Foreign currency assets का मतलब होता है यहाँ पर सिर्फ डॉलर ही नहीं, डॉलर के अलावा भी बहुत सारी करेंसीज हैं जो आरबीआई अपने पास संभाल कर रखता है। फिर आता है एसडीआर यानी स्पेशल ड्राइंग राइट्स, ये आईएमएफ का एक इंस्ट्रूमेंट है। डायरेक्टली एसडीआर से काफी बार सवाल पूछा जा चुका है, इस बार भी आपके एग्जाम में आ सकता है कि क्या एसडीआर फॉरेक्स रिजर्व का पार्ट है या नहीं। बिल्कुल है जी। और एसडीआर है क्या? स्पेशल ड्राइंग राइट है, आईएमएफ का एक इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। उसके बाद गोल्ड भी होता है और हमारे जो है रिजर्व ट्रांसपोजिशंस भी होते हैं, ठीक है। एक तरीके का इमरजेंसी आप लगा लीजिए, ये होता है, फंडिंग होता है ये, ठीक है। ऑल राइट, अभी के लिए अगर मैं बात करूं तो five dollar five ninety six billion पर जो है यहाँ पर पिछले आ, पिछले महीने तक हमारा फॉरेक्स रिजर्व था। ये डेटा भी आपसे आप, आपके एग्जाम में जो है फेज वन में जो यानी आई मीन टू से आपके एग्जाम में जो है पूछा जा सकता है, तो ये भी आप याद रखिएगा। आगे बढ़े, here is the next question और हमारा समय होता है अब शुरू। What does the term demographic dividend refer to? Demographic dividend का क्या मतलब होता है? इजी सवाल है। चलिए समय खत्म होता है। What does the term demographic dividend refer to? इसका क्या मतलब होता है कि इंक्रीज इन मोर्टेलिटी रेट्स, जो डेथ रेट होता है, क्या उसका बढ़ना डेमोग्राफिक डिविडेंड होता है? नहीं जी, बिल्कुल नहीं होता। A period of economic advantage, चलो मुझे अगर ये नहीं पता तो मैं अभी इसके लिए छोड़ती हूँ। अच्छा, मैं एक और चीज़ आपको सिखाना चाहती हूँ कि देखिए, हमें जब एमसीक्यू हम सॉल्व करते हैं ना, एमसीक्यू दो तरीके से सॉल्व किए जाते हैं। एक, आप जितना पढ़े हो, आपने जितना पढ़ाई की है, जितना जो है रिवीजन किया है, अपने नॉलेज के बेसिस पर आप कर सकते हो। सेकंड, कुछ टेक्निक्स होती हैं जो हम यूज कर सकते हैं जिससे अगर हमने, अगर हमें वो चीज़ नहीं भी आती है, हमने नहीं भी पढ़ी है, तब भी मैं राइट आंसर पर पहुंच सकती हूँ। मेरे सेशन में जो स्पेशल चीज़ होगी वो यही होगी कि मैं आपको बीच-बीच में वो टेक्निक सिखाती रहूंगी कि अगर कोई आपको टॉपिक नहीं भी आता एग्जाम में जाके, तब भी आप उसके सही आंसर पर कैसे पहुंच सकते हैं, ठीक है। उसमें सबसे बड़ा रोल आता है एलिमिनेशन मेथड का, ठीक है। तो मैं पहले एलिमिनेट कर करके गलत को हटाऊंगी और उसके बाद सही पर पहुंचूंगी, ठीक है। राइजिंग बर्थ रेट नहीं जी, डेमोग्राफिक डिविडेंड का मतलब बर्थ रेट का बढ़ना नहीं होता, पॉपुलेशन का डिक्लाइन होना, इमिग्रेशन पैटर्न, ठीक है, यानी जो भी आना जाना होता है उसका क्या पैटर्न होता है, क्या उसको हम डेमोग्राफिक डिविडेंड कहते हैं? नहीं, डेमोग्राफिक डिविडेंड बेसिकली यहाँ पर ये होता है, ये एक एडवांटेजियस पोजीशन होती है, अच्छा होता है इकोनॉमी के लिए, जहां पर वर्किंग एज पॉपुलेशन जो है वो ग्रो करती है in its share of its total population, है ना। अगर 100 लोग हैं मेरे देश में और उनमें से अगर मान लो 30 लोग वर्किंग एज पॉपुलेशन में आ गए हैं, इस 30 से वो आगे बढ़कर अगर 40 लोग वर्किंग एज पॉपुलेशन में आ गए हैं 100 में से, तो मैं बोलूंगी मेरा जो है एक डेमोग्राफिक डिविडेंड जो है वो बढ़ गया है। So basically family size plus family life life family size, life span, इन सारी चीज़ों को जो है हम यहाँ पर इसमें कैलकुलेट करते हैं। इस तरीके के सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। अगले सवाल पर चलेंगे और time starts now. What was the month on month change in India's crude oil import October में? क्विकली जल्दी से कीजिए अटेम्प्ट। चलिए समय खत्म होता है। देखिए <clears throat> यहां पर जब आपका एग्जाम है, जनवरी में आपका एग्जाम है, तो हम मेजरली फोकस करने वाले हैं दिसंबर, नवंबर, अक्टूबर और सितंबर के Current Affairs पर। ये वो महीने हैं जहां पर हमें सारा डेटा, चाहे वो फैक्ट हो चाहे वो कॉन्सेप्ट हो, याद करना पड़ेगा और लिखना पड़ेगा, ठीक है। सो लिखना पड़ेगा मतलब हमें याद करना पड़ेगा। तो मेरे को फैक्ट्स भी इन चार महीनों के पता होने चाहिए, कितना जीडीपी ग्रो हुआ, कितना जीएसटी कलेक्शन हुआ, क्या इन्फ्लेशन का नंबर है, क्या मेरा डब्ल्यूपीआई है, क्या मेरा सीपीआई है, किसको कौन सा अवार्ड मिला है, स्पोर्ट्स में क्या हुआ है, किसको कौन सा अपॉइंटमेंट पर किसको बिठाया गया है। मेरे को याद भी इन चार महीनों का ही करना है, है ना। सो, क्योंकि अक्टूबर का डेटा पूछा हुआ है तो हमें अगर आपका ये क्वेश्चन हो कि क्या मैम ये नंबर भी याद करने हैं, बिल्कुल याद करने हैं क्योंकि अक्टूबर से बिलोंग करता है ना, ये चार महीने के तो हम करके जाएंगे जी, राइट। सो यहाँ पर पूछा हुआ है कि इंडिया का क्रूड ऑयल इंपोर्ट, यानी हम जो तेल खरीदते हैं उसमें क्या चेंजेस आए हैं, क्या हमारा तेल खरीदना डिक्रीज हुआ है 5.9% से या बढ़ा है 5.9% से, या कांस्टेंट रहा है, या डिक्रीज हुआ है 10% से या इंक्रीज हुआ है 10% से। एक चीज हमेशा, पहले मैं आंसर दिखा देती हूँ फिर मैं आपको इसमें ट्रिक बताती हूँ। आंसर इज बी, ठीक है, बी इज द आंसर, यानी इंक्रीज हुआ है 5.9%। यहां से जो आपको ट्रिक सीखने को मिली, तो अभी हमने दो रूल सीख लिए हैं जी, दो रूल्स मैंने हमने जो है यहाँ पर सीख लिए हैं। पहला रूल है मेरा एलिमिनेशन टेक्निक, जो मैं मैं नॉलेज, एक सेकेंड, हाँ मतलब नॉलेज से तो मैं करने ही वाला हूँ बहुत सारी चीज़ें, और यहाँ पर एक्सट्रीम, एक्सट्रीम को करो एलिमिनेट, ठीक है, और एलिमिनेशन टेक्निक, ये दो चीज़ें मैंने सीख ली हैं। एक्सट्रीम को करो एलिमिनेट, यानी बहुत बार जब नंबर आपको एक्सट्रीम दिखते हैं ना, उनको आप हटा सकते हो, बहुत बार वो सही नहीं होते हैं, ठीक है। यानी कोई भी अगर मैं जो भी तेल ले रही हूँ वो दस परसेंट से अचानक से बढ़ा या घटा नहीं सकती हूँ। हाँ, वो नंबर दो चार पाँच परसेंट बढ़िया घट सकता है, बट दस परसेंट बढ़ जाए, बीस परसेंट बढ़ जाए, वो बहुत बड़ा नंबर होता है, ठीक है। तो एक्सट्रीम नंबर्स को मैं हटा दूंगी अपने ऑप्शंस में से। एक्सट्रीम हटा दिया मतलब मैंने ये दोनों तो हटा ही दिए, है ना। रिमेन कांस्टेंट भी मैं हटा दूंगी क्योंकि बहुत कम चांसेस होते हैं कि कांस्टेंट ही रहे, राइट। अब इंक्रीज या डिक्रीज में आप शायद कंफ्यूज हो जाएंगे, तो मेक श्योर कि अगर दो ऑप्शन में आप फंस जाते हो, ध्यान से सुनिएगा, आपने तीन एलिमिनेट कर लिए, सिर्फ दो ऑप्शन में आप फंस गए हो, इस क्वेश्चन को आप हंड्रेड परसेंट अटेम्प्ट करके आइएगा, क्योंकि यहाँ पर आपकी पचास परसेंट प्रोबेबिलिटी है ये क्वेश्चन सही होने की, है ना। I know negative marking नहीं है, आप सारे ही अटेम्प्ट करोगे, बट फिर भी ये क्वेश्चन को तो बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, क्योंकि यहाँ पर आपकी फिफ्टी परसेंट चांसेस है कि ये सही होगा, राइट। आंसर इसका हमने देख लिया है कि बढ़ा है हमारा क्रूड ऑयल इंपोर्ट। अब मैं थोड़ा सा आपको एक आइडिया दे देती हूँ। अगर मैं सोर्सेज की बात करती हूँ, टॉप सोर्सेज की बात करती हूँ जहां से हमारा क्रूड ऑयल आता है, तो ये है इराक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस का आंकड़ा है और ये क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस का जो मैं रेड में दिख रहा है आपको, ठीक है। सो यहाँ पर blue red blue red, so number one is Iraq और उसके बाद सऊदी अरेबिया। रशिया से हमारा थोड़ा आता था और अब सडनली देखो कितना ज्यादा बढ़ गया है ना। रशिया से हम थोड़ा तेल लेते थे बट सडनली बढ़ गया है। कैन एनीबडी टेल मी कि इसका क्या रीजन है? इसका क्या रीजन है? इसका बड़ा इंटरेस्टिंग रीजन है and the reason is war, है ना। रशिया यूक्रेन वॉर हुई जिसकी वजह से जिसकी वजह से वेस्टर्न कंट्रीज ने, अब देखो रशिया क्या है, रशिया आप सभी को पता होगा कि यहाँ पर जो है रशिया है, अगर हमारा प्यारा भारत यहाँ पर है तो कहीं यहाँ पर आसपास जो है रशिया है और इधर वेस्टर्न कंट्रीज है। वेस्टर्न कंट्रीज यानी मैं यूएस और यूरोप की मेजरली बात कर रही हूँ, ठीक है। आपको पता है रशिया यूक्रेन वॉर में जो अमेरिका है, यूएस है और यूरोप है, वो वो जो है यूएस और यूरोप जो है वो रशिया के साथ नहीं है, है ना। तो इन्होंने बोला कि जी आप जो हमें, अब रशिया के पास क्या है, रशिया के पास क्रूड ऑयल है प्लस नेचुरल गैस है।
रशिया इनको जो है क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस देता था। इन्होंने बोला कि हम तो तुमसे जी नहीं लेंगे, ठीक है, हम तुम्हारी इकोनॉमी में कोई कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे, हम तुमसे कुछ भी नहीं खरीदेंगे, ठीक है। अब रशिया के पास तो स्टॉक पड़ा हुआ था, इसीलिए रशिया ने क्या किया, बहुत सारी कंट्रीज को तेल थोड़ा सस्ते दामों में बेचना शुरू किया और इंडिया उसका सबसे बड़ा जो है, या फिर आप बोल सकते हो इंडिया ने भी काफ़ी ज़्यादा तेल खरीदा। इसीलिए आपको ये नंबर जो है सडनली इतने से इतना दिख रहा होगा, किसी में भी इतना बड़ा गैप नहीं दिख रहा है, टू पॉइंट जीरो टू से ट्वेल्व पॉइंट नाइन हो गया, इतना बड़ा गैप आपको कहीं नहीं दिखा। ये रीजन इसका अब आपको समझ आ गया, रशिया यूक्रेन वॉर, ठीक है। चलिए next question and your time starts now. What is the main purpose of dollar one seventy million loan from ADB for Kochi's water modernisation project? Okay, समय खत्म होता है हमारा। अच्छा जी, चलिए, improve transportation infrastructure, enhance urban living standard, ensure cleaning, ठीक है, support agriculture development, fund, health care या फिर एजुकेशन। अब देखिए ये तो एक ऐसा टॉपिक हो गया जी कि इसमें ना सारे ही सही हो सकते हैं, यहाँ कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो नहीं हो सकता, ठीक है। बट बट फिर भी जो है आ, तो यहाँ पर जो है आपको थोड़ा सा आपकी नॉलेज यहाँ पर काम आएगी। इसका सही आंसर है बी, यानी यहाँ पर चाहे आपका अर्बन लिविंग स्टैंडर्ड हो, जो शहरों में लोग रह रहे हैं उनका लिविंग स्टैंडर्ड इंप्रूव करना हो, क्लीन वाटर का एक्सेस इंप्रूव करना हो, क्लाइमेट रेजिलियंस को बेटर करना हो, ठीक है, तो ये सारी चीज़ों के लिए यहाँ पर लोन जो है वो दिया। यहाँ पर जो है एक सेकेंड, I think मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बहुत डिम दिख रहा है ना, मतलब बहुत ब्राइट दिख रहा है, मैं इसकी लाइट अभी चेंज करवा देती हूँ, बट I guess आपको समझ आ गया होगा, है ना। एडीबी एक चीज़ याद रखिएगा, एडीबी एक ऐसा टॉपिक है जहाँ से बहुत बार बहुत सारे, ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा है, जहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो आ चुके हैं। सो मेक श्योर जब भी आप एडीबी की कोई भी न्यूज़ पढ़ते हो किसी भी मंथ में, चाहे उसने किसी को लोन दिया हो, एडीबी के बारे में कोई फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आई हो, मेक श्योर कि आप उसको ज़रूर पढ़ के जाइएगा। एडीबी से बहुत बार सवाल आते हैं, ठीक है। चलिए अब एडीबी का थोड़ा सा, अभी भी ब्राइट है, <clears throat> थोड़ा और कम कर दीजिए, ठीक है। सो एडीबी के कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। एडीबी 1966 में एशियन डेवलपमेंट बैंक एस्टैब्लिश हुआ था। इसका हेडक्वार्टर मानी, मानिला फिलीपींस में है। इसमें मेंबर्स 68 शेयर होल्डिंग मेंबर्स हैं, ठीक है जी। उसके प्रेसिडेंट आप यहाँ पर जो पहले प्रेसिडेंट है ताकेशी, वो आप देख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद जो है करंट प्रेसिडेंट आप मुझे बताएंगे, ठीक है, कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताएंगे कि करंट प्रेसिडेंट कौन है, ठीक है जी। पर्पस क्या है कि यहाँ पर प्रॉस्पेरिटी, इंक्लूसिविटी, रेजिलियंस, सस्टेनेबिलिटी जो है वो एशिया को और पैसिफिक को प्रोवाइड करना है और उसके साथ साथ गरीबी हटानी है, ठीक है। बाकी मैं आप सभी को बता दूं कि जितने भी ये रीजनल ग्रुप्स होते हैं, ध्यान दीजिएगा, जितने भी आप ग्रुपिंग्स पढ़ते हो वो दो दो हिस्सों में हम डिवाइड कर सकते हैं। एक ग्रुप्स होते हैं रीजनल ग्रुप्स। रीजनल ग्रुप्स का मतलब है कि कुछ ना देश हैं जी आपस में आस पड़ोसी हैं और उन्होंने मिलके ना एक ग्रुप बना लिया चार लोगों का या चार स्टेट्स का, पांच स्टेट्स का, दस स्टेट्स का, उनको मैं रीजनल बोलती हूँ, ठीक है, आसपास के है, जैसे एडीबी हो गया है ना, पूरी दुनिया तो नहीं है ना उसमें शामिल है ना, कुछ कुछ कंट्रीज ही शामिल हैं। दूसरे जो होते हैं उनको मैं ग्लोबल बोलती हूँ। ग्लोबल का एग्जाम्पल हो गया जी ट्वेंटी, मेजरली बहुत सारे कंट्रीज इसमें शामिल हैं। वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक में कितने सारे कंट्रीज शामिल हैं, तो ये ग्लोबल ग्रुपिंग हो गया। रीजनल ग्रुपिंग आपका एडीबी हो गया, ब्रिक्स हो गया रीजनल ग्रुपिंग है ना, जिसमें सिर्फ पांच लोग मेंबर, पांच मेंबर्स जो है वो शामिल है। बट चाहे रीजनल हो चाहे ग्लोबल ग्रुप हो, इन दोनों का पर्पस एक ही होता है। और प्लीज ध्यान दीजिएगा, अगर पर्पस भी मैं दो हिस्सों में डिवाइड करूंगी, चाहे जितने भी इस दुनिया में आप ग्रुपिंग्स पढ़ लीजिए, उनका मेजर जो पर्पस होता है, यानी वो बनाए क्यों गए हैं, आपको किताबों में तो बहुत फैंसी वर्ड्स दिखेंगे, प्रॉस्पेरिटी, इंक्लूसिविटी, है ना, ये सब तरीके के वर्ड्स दिखेंगे, बट जो हिडन, देखिए हर एक चीज़ का ना दो दो मकसद होते हैं। एक किसी भी चीज़ का कारण होता है जो आपके फेस पे होता है, जो किताबों में लिखा होता है। दूसरा कारण होता है हिडन रीज़न, जो सबको नहीं बताया जाता। तो हिडन रीजंस जो हैं वो दो ही होते हैं, इनके सब पार्ट्स आप बहुत सारे मिल जाएंगे आपको। पहला रीज़न होता है सिक्योरिटी, यानी कोई भी देश अगर दूसरे देश के साथ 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 में आ रहा है या वो कोई ग्रुप बना रहे हैं, इसका मतलब ये है कि वो चाहते हैं कि आजकल के ऐसी दुनिया में जो बहुत ही वॉलेटाइल है, हमें नहीं पता किसके साथ कब और किस टाइम पे जंग छिड़ जाए, तो मैं चाहती हूँ या मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ और देश रहें मेरी सपोर्ट में कल को, ठीक है, तो मैं एक ग्रुप बनाती हूँ। सेकेंड है इकोनॉमी। इकोनॉमी यानी इकोनॉमी में आपका आ जाता है ट्रेड, कि जी मुझे ना ट्रेड अपनी बहुत सॉलिड करनी है, बहुत अच्छी करनी है, क्योंकि आफ्टर ऑल ट्रेड पर ही मेरी इकोनॉमी जो है वो बेस्ड है। तो इकोनॉमी को बेटर करने के लिए हम ग्रुप्स बनाते हैं, ठीक है। चाहे आप दुनिया में कोई भी ग्रुप पढ़ लेना, आप चाहे कितने भी फैंसी वर्ड पढ़ लेना, बट आप उनका जब निचोड़ निकालोगे तो आपको यही दो पॉइंट्स दिखेंगे कि अच्छा ये तो इकोनॉमी के लिए है, अच्छा ये तो सिक्योरिटी के लिए है, ठीक है। तो ये एक छोटा सा पॉइंट मुझे आपको बताना था। आगे बढ़ते हैं, next question and your time starts now. According to the WIPO report, what percentage did patent applications by Indians grow in 2022?
ओके, समय खत्म होता है। 20.5, 25.8, 31.6, 40.2, 35.0। अब देखो मैंने आज ही आपको एक रूल सिखाया है which is eliminate the extreme, है ना, तो वो जो है यहां पर आपको कर देना है, राइट। अब यहां पर बहुत एक्सट्रीम जो नंबर मुझे लग रहा है ना वो तो ये लग रहा है 40%, ठीक है, तो इसको मैं हटा दूंगी, ठीक है। इसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा हुआ है वीपो रिपोर्ट के अकॉर्डिंग क्या परसेंटेज पेटेंट एप्लीकेंट की ग्रो हुई है, यानी पेटेंट्स जो है इंडियंस ने कितने फाइल करे हैं जी 2022 में, ठीक है। अब 40% is a very big number, ठीक है जी, तो ये आप हटा देंगे। इसका आंसर है ये आपको जो है यहाँ पर पढ़ने से पता चल जाएगा 31.6 इसका सही जवाब है। जब मैं वीपो की बात करती हूँ, ये एक यूनाइटेड नेशन यानी संयुक्त राष्ट्र की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है वीपो। ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के मामले में काम करती है, इनोवेशन के मामले में काम करती है, ठीक है। आपसे मेरा एक सवाल है कि ग्लोबल लेवल पर जो एजेंसी है वीपो, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स या ऑर्गेनाइजेशन, वैसा ही, वैसा सा ही कुछ काम हमारे यहाँ पर भी एक अपनी देसी ऑर्गेनाइजेशन है, नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, उसका एक नाम मुझे, आ, उसका नाम मुझे कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। What is the name of that organisation जो वीपो जैसा सा ही काम करती है इंडिया में, ठीक है। 1967 में ये बना था, जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज पे ये काम करती है। क्या इंडिया इसका मेंबर है? हाँ जी बिल्कुल, इंडिया इसका मेंबर है। Next question, time starts now. United Nation ने डेजिग्नेट किया है नवंबर 18 एज द व्हाट? नवंबर 18 क्या है, किस दिन को हम मनाते हैं? अट्ठा-, 18 नवंबर को। चलिए समय समाप्त होता है। यहाँ पर जो है इसका सही जवाब है बी। अगर आपने बी जवाब दिया है तो आपने एकदम सही जवाब दिया है बी, यानी world day for the prevention of healing from child sexual exploitation, abuse and हाँ एंड वायलेंस, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जितने भी डेज हैं, स्पेशली अक्टूबर, नवंबर, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये चार महीनों में जितने भी हमारे मेजर मेजर डेज हैं उनको याद रखना है, उनकी थीम याद रखना है, कब हम क्या मनाते हैं और उनका अगर कोई थीम है तो वो याद रखेंगे, डायरेक्टली क्वेश्चन आता है वहां से, ठीक है। चलिए अगला सवाल चलते हैं और हमारा समय कर देते हैं अब शुरू। What is the India's global ranking in terms of number of unicorn companies according to the research study? Unicorn कितना हमारे यहाँ पर है, मतलब रैंकिंग क्या है यूनिकॉर्न में, रैंकिंग कितनी है हमारी? First, second, third, fourth, fifth, जल्दी से बताइए।
जी आपका जो सही जवाब है यहाँ पर है सी, यानी मैं बात कर रही हूँ इंडिया ने जो है तीसरी पोजीशन सिक्योर करी है globally. 72 unicorn companies highlighted by the research study. Anyways but जो है यहाँ पर आ, ये नंबर हमारा और भी बढ़ चुका है, ये पीछे कुछ महीनों का डेटा है, अब ये नंबर और भी बढ़ चुका है, ठीक है। अब आ, जो वन बिलियन का वैल्यूएशन होता है, ठीक है, उसको हम यूनिकॉर्न बोलते हैं, तो तीसरे नंबर पर हम हैं, ठीक है जी। चलिए अगला क्वेश्चन, और हमारा समय होता है अब शुरू। What was the purchasing managers index for India का service sector in September 2023? Purchasing managers index. अब देखो जैसे वो यूनिकॉर्न वाला, चलो आप पहले ये कर लो फिर कर, करते हैं। ओके, टाइम इज अप। पहले मैं आपको थोड़ा पीछे वाले क्वेश्चन पे ले जाना चाहती हूँ। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जैसे ये जो नंबर है ना, कि जैसे कितने यूनिकॉर्न कंपनीज है वगैरह वगैरह, ये ना आप अपना ना लेटेस्ट डेटा, जैसे जनवरी में पेपर है ना, तो दिसंबर में जो डेटा आया हुआ है ना, वो वाला डेटा एग्जाम में कोट करके आना है, या वो वाला, वो उस वाले डेटा के हिसाब से एग्जाम में आंसर करना, ठीक है। तो लेटेस्ट डेटा हमें यूज करना है। जीडीपी का भी अगर कोई नंबर आ जाए है ना, तो लेटेस्ट डेटा हमें यूज करना है, ठीक है। चलिए ये ये क्योंकि मैं अभी आपको मेजरली सितंबर के Current Affairs से शुरू किया है मैंने, तो सितंबर के क्वेश्चन अभी कर रहे हैं। सो, ये हो गया परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स इंडिया का सर्विस सेक्टर में आपको पूछा हुआ है आंसर। चलिए मुझे अलग अलग आंसर, अब देखो जब मैं बोलती हूँ ना एक्सट्रीम्स को हटा दो, एक्सट्रीम का हमेशा मतलब ये नहीं होता कि कोई बड़ा नंबर हटा दो। अगर कोई बहुत छोटा नंबर भी मुझे दिख रहा होता है ना, अगर कोई बहुत छोटा नंबर भी मुझे दिख रहा होता है तो मैं उसको भी हटा दूंगी। मुझे यहाँ पर थर्टीन दिख रहा है, थर्टीन, ठीक है, बहुत छोटा भी एक्सट्रीम होता है, बहुत बड़ा भी एक्सट्रीम होता है, ठीक है। सो यहाँ पर थर्टीन एक है, बट यहाँ पर देखो एक्सेप्शन है ये, ठीक है, सिक्सटी वन जो है यहाँ पर हाईएस्ट इसका सही जवाब है। तो ये जो रूल्स हैं बेसिकली ये आपको बहुत बार काम करते हैं, हंड्रेड परसेंट काम नहीं करते हैं, बट काफ़ी बार काम करते हैं, काफ़ी बार काम करते हैं। क्वेश्चन पूछ रहा है परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स इंडिया का सर्विस सेक्टर में यहाँ पर क्या है, सिक्सटी वन है, राइट। सो क्या होता है परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स? ये बेसिकली एक सर्वे होता है जहां पर हम ये देखते हैं कि जी पिछले महीने, जैसे अभी चल रहा है नवंबर, तो मैं ये देखूंगी कि पिछले महीने अक्टूबर में मेरा सर्विस सेक्टर और मेरा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर यानी सर्विसेज और गुड्स, ठीक है। अगर आपको नहीं पता सर्विसेज और गुड्स क्या होते हैं, जैसे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर या फिर गुड्स एक ही बात है। इसका मतलब ये होता है कि मैंने जो है पिछले महीने कितने पेन्स प्रोड्यूस, ये गुड्स है, ये सारे गुड्स है, ये रिमोट गुड है, ये पेन गुड है, ये जो बोर्ड आप ये देख रहे हो, ठीक है, आगे कैमरा है, है ना, ये सारे जो हैं गुड्स हैं, ठीक है जी। सो कितना मैंने मैन्युफैक्चर करा है, कितना मेरा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का आउटपुट है और कितना मेरा सर्विस सेक्टर का आउटपुट है। सर्विस का मतलब मैं जो भी आपको पढ़ा रही हूँ ये सर्विस है, ठीक है जी। सो बेसिकली यहाँ पर जो है आपको ये देखा जाता है, एक क्वेश्चन ये भी आता है कि बताइए पीएमआई में क्या हम सिर्फ सर्विस सेक्टर को काउंट करते हैं? नहीं, हम मैन्युफैक्चरिंग हमने कितना किया है, सर्विस सेक्टर में हमारा क्या आउटपुट रहा है, दोनों को हम यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर बोथ। ठीक है, इसका जो हम रेंज रखते हैं वो जीरो टू हंड्रेड रखते हैं। मतलब अगर, अगर पचास जो है आपका नंबर आया है, यानी हमने अभी अभी जो देखा है कि हमारा सर्विस सेक्टर ने कितने पॉइंट्स कमाए हैं यहाँ पर सिक्सटी वन, तो इसका मतलब हमारी अच्छी खासी ग्रोथ चल रही है। फिफ्टी से अबाव अगर आपका कभी भी ये नंबर आता है, ठीक है, यहाँ पर ये नंबर अगर आपका आता है तो ये रिप्रेजेंट करता है कि अच्छी ग्रोथ चल रही है उस पर्टिकुलर सेक्टर में। और यहाँ तो सिक्सटी वन आया है जो कि एक बहुत अच्छा नंबर है। सर्विस सेक्टर एनीवेज हमारा बहुत अच्छा परफॉर्म करता है ऑलमोस्ट हर बार। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा, फिफ्टी एक बेंचमार्क हमने सेट कर दिया है, पचास से ऊपर अगर नंबर आया तो अच्छा वो सेक्टर परफॉर्म कर रहा है। ठीक है, चलो moving ahead, next question and your time starts now. What is the China Myanmar economic corridor and its significance? China Myanmar IR का सवाल है, इंटरनेशनल रिलेशन के हमारे काफी सवाल पूछे जाते हैं। A stalled project, BRI initiative linking China, Myanmar, Sri Lanka, trade agreement China और श्रीलंका के बीच में, कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम है, मिलिट्री अलायंस है साउथ एशिया का। ओके, अगेन अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, एलिमिनेशन टेक्निक का यूज करेंगे। ठीक है, मैं बोल रही हूँ China Myanmar economic corridor, economic corridor यानी इकोनॉमी से रिलेटेड कुछ हो रहा होगा, कॉरिडोर यानी जी मैंने एक रास्ता बनाया है। ठीक है, चाइना और म्यांमार दो स्टेट्स यहां पर कनेक्टेड हैं और इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए बनाया है। ठीक है, तो यहां पर मिलिट्री अलायंस, कल्चरल एक्सचेंज, ये वर्ड्स आप देख रहे हो। ठीक है, इसका आंसर पहले देख लीजिए, B is the right answer. एक और लर्निंग आज हमने सीखी, वो लर्निंग ये है जो मैंने, हाँ दो लर्निंग ये हो गई, ती, तीसरी लर्निंग कि मैंने कीवर्ड्स पहचाने, कीवर्ड्स को पहचाना and match them with options, match them with options. ये प्लीज लिख लीजिए, ये जो तरीके मैं टेक्निक्स आपको बता रही हूँ, ट्रस्ट मी, इनसे आप पांच से आठ सवाल सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको नहीं भी आते वो सवाल तो भी सॉल्व कर सकते हैं सिर्फ इन टेक्निक को यूज करके। कीवर्ड पहचानो क्वेश्चन में और उन क्वेश्चन को ऑप्शन के कीवर्ड के साथ मैच करो। ठीक है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर तो क्वेश्चन में तो कीवर्ड है इकोनॉमिक कॉरिडोर, यानी इकोनॉमी को बेटर करने के लिए कोई कॉरिडोर बना रहे, कोई रास्ता बना रहे हैं। ठीक है, तो जब इकोनॉमी को बेटर करने के लिए बना रहे हैं तो कल्चरल का क्या काम है उसमें, मिलिट्री का क्या काम है उसमें, हटा दिया। उसके बाद यहाँ पर ट्रेड अग्रीमेंट, चलो ट्रेड अग्रीमेंट हो सकता है, ठीक है, ट्रेड अग्रीमेंट हो सकता है क्योंकि ट्रेड और इकोनॉमी रिलेटेड है, बट चाइना और म्यांमार है ना, श्रीलंका क्या कहां से आ गया यहाँ पर, ठीक है, श्रीलंका यहाँ पर, क्योंकि म्यांमार भी आना चाहिए था ना, सिर्फ चाइना और श्रीलंका तो नहीं हो सकते ना, म्यांमार भी आएगा ना, तो मैंने ये हटा दिया क्योंकि इसमें तो म्यांमार ही मिसिंग है, राइट। अब मैं स्टॉल्ड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट और ये दो, ये, ये लाइन ना बड़ी बड़ी आ, ऐसी सी है कि कुछ कंप्लीट नहीं कह रही अपने आप में, इसलिए हम इसको हटा नहीं सकते, समझ रहे हो, हम इसको हटा नहीं सकते क्योंकि कंप्लीट नहीं कह रही है। सो मैं फर्स्ट और सेकंड के बीच में फंस जाऊंगी, राइट। सो और एज I always say कि दो के बीच में बहुत अच्छा होता है कि आप जो है फिफ्टी परसेंट चांसेस आपके हो जाते हैं। ये एक बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का प्रोजेक्ट है जो कि कनेक्ट करता है चाइना, म्यांमार और पोटेंशियली ये श्रीलंका तक भी जो है अभी जाएगा, ताकि इकोनॉमिक कोऑपरेशन इन तीनों में बढ़े। यहाँ पर आप देख सकते हो चाइना से शुरू होके ये यहाँ पर जो है म्यांमार तक जो है यहाँ पर जो है जा रहा है, ठीक है, ये यहाँ पर इसका मैप है। चलिए moving ahead, next question, time starts now. What was the theme of sixteenth urban mobility India conference and exhibition 2023? Okay, time is up, समय हमारा खत्म होता है। इसका जो सही जवाब है वो है सी। सी यानी मुझे पता है integrated and resilient urban transport, ठीक है, ये तो आपको नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन है, ये आपको याद ही करना पड़ेगा। बट इस क्वेश्चन से हमने क्या सीखा कि हमारे लिए थीम बहुत ज़रूरी है, थीम से क्वेश्चंस आते ही आते हैं, ठीक है। तो ये आपके आज के क्वेश्चंस थे। मेक श्योर कि आप जो है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपना अपना स्कोर बताइएगा। अब मैं आपको एक बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ, जितने भी स्टूडेंट्स मुझे अभी सुन रहे हो, कल यानी ट्यूसडे को, यानी 28 नवंबर को 7 बजे आप टॉपर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। टॉपर SBI CBO जिसने लास्ट टाइम क्लियर किया था वो हमारे साथ जुड़ रही हैं कल शाम को 7 बजे, मैं भी होंगी वहाँ पर। और आपको क्या करना है, आपको जो है इस इस सेशन के डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में मैं एक जो है यहाँ पर सेशन अटैच करूँगी। ये वाला सेशन जो मैं ले चुकी हूँ, इस सेशन के डिस्क्रिप्शन में हमने गूगल फॉर्म अटैच किया है। उस गूगल फॉर्म को आप भरिएगा ताकि मैं आप तक, हम लोग आप तक, Adda247 आप तक कनेक्ट कर पाएँ। आपको जूम लिंक भेज दे कल शाम को 7 बजे से पहले पहले, ताकि आप उस जूम लिंक को ज्वाइन करके टॉपर के साथ डायरेक्टली कनेक्ट हो जाए और अपने सारे डाउट्स पूछ ले। यूट्यूब पर नहीं होगा ये सेशन, ये सेशन होगा एक जूम मीटिंग, जूम मीटिंग की तरह होगा ये। एक जूम लिंक आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा, but for that you need to fill the Google form, है ना। और वो गूगल फॉर्म इस ये वाला जो सेशन है इसके डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ठीक है। सो ये इसमें आप ज़रूर ज्वाइन करिएगा and you can directly ask any doubt from the topper. अब मैं बता दूं कि फर्स्ट ऑफ दिसंबर को हमारा ये बैच शुरू हो रहा है, जहां पर क्योंकि एक महीना रह गया है, हम इतना टाइम हमारे पास नहीं है कि हम काम भी कर ले, वर्किंग भी है और सारे नोट्स भी खुद बना लें और सारे सोर्सेज भी खुद इकट्ठा करें। तो हम लोग सारा आपको सिलेबस करके देंगे, पीडीएफ जो है आपको प्रोवाइड करेंगे, आपका सिर्फ काम रह जाएगा उनको रिवाइज करना, उनको पढ़ना। एमसीक्यू भी क्लास में ही प्रैक्टिस करवाएंगे।
ये सारे एक्सपर्ट फैकल्टीज हैं जो आपकी यहाँ पर मदद करने वाले हैं। ये बैच इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इंटरव्यू तक की आपको गाइडेंस देगा, यानी एग्जाम और इंटरव्यू दोनों ही इस बैच में आते हैं। जब आप Y six seven four code use करोगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है जी। Adda247 के ऐप पर जाइएगा, ऐप पर आपको SBI CBO का बैच दिखेगा, उस पर क्लिक करिएगा, Y six seven four code जो है उसमें ऐड कीजिएगा और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट इस बैच पे मिलेगा। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, मैं आपको दिखा देती हूँ, जहाँ पर ये जो आज हमने क्वेश्चंस करे हैं ना, इसकी पीडीएफ मैं आपको इस टेलीग्राम चैनल पर देने वाली हूँ, पिंकी Current Affairs Adda247, ये सर्च कर लीजिएगा। सात आठ हज़ार कुछ लोग हैं यहाँ पर। आप ये सेशन, ये जो पीडीएफ है जो भी हमने की है, ये पीडीएफ आपको मैं यहाँ पर अटैच कर दूंगी, ठीक है। I hope session अच्छा लगा हो। कमेंट सेक्शन में मुझे मैंने जितने भी सवाल पूछे हो और अपना स्कोर जरूर मेंशन कीजिएगा। सेशन कैसा लगा वो भी मुझे बताइएगा। And do not forget 7 PM कल का हमारा Zoom session with the topper, जहां पर आप डायरेक्टली कि क्या सोर्सेज हैं, क्या स्ट्रैटेजी रही है, इंटरव्यू कैसे करना है, आ, मेरा बैंकिंग नॉलेज कमज़ोर है, कैसे प्रिपेयर करूं, क्या सोर्सेज फॉलो करूं, कुछ भी आप पूछ सकते हो। और ये फ्री है, फ्री में आपको एनरोल करना है, फ्री में सारी बातें आप जो है कर सकते हो, ठीक है। Thank you so much everyone, take care, good night, bye bye.